SBI credit card holders के लिए जरूरी खबर, एक जनवरी से Credit Card से जुड़े कुछ नियम बदल रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, स्वागत है Money9 पर। आप देख रहे हैं personal finance का prime time show money time. SBI credit card users अगर ईएमआई ट्रांजैक्शन करेंगे तो उन्हें अब ज़्यादा प्रोसेसिंग फीस देनी होगी। एसबीआई ने प्रोसेसिंग फीस सौ रुपये बढ़ाकर एक सौ निन्यानवे रुपये कर दिया। इसके अलावा Credit Card से ऑनलाइन शॉपिंग पर मिलने वाले पॉइंट्स को लेकर एक जनवरी से बड़ा बदलाव होने वाला है, इसलिए Credit Card यूजर्स इकतीस दिसंबर तक अपने रिवार्ड पॉइंट रिडीम जरूर कर लें। एसबीआई ने Credit Card से अमेजन पर की जाने वाली शॉपिंग पर अब दस गुना की जगह केवल पाँच गुना रिवार्ड पॉइंट देने का फैसला लिया है। छोटी-छोटी बचत करने वालों के लिए है अब हमारी ये खबर। कोटक महिंद्रा बैंक ने रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट पर ब्याज दर बढ़ाने की घोषणा की है। बैंक ने निश्चित टेन्योर वाली आरडी पर ब्याज दरों को पचहत्तर बेसिस पॉइंट तक बढ़ाने का फैसला किया है। बढ़ी हुई ब्याज दर अट्ठाईस दिसंबर यानी बुधवार से लागू हो चुकी है। इक्कीस महीने वाली आरडी पर बैंक सबसे ज्यादा साढ़े सात फीसदी ब्याज देगा। वरिष्ठ नागरिकों को सामान्य ग्राहकों की तुलना में आधा फीसदी ज्यादा ब्याज मिलेगा। सेकंड हैंड गाड़ी खरीदने में नहीं होगी अब आपको कोई टेंशन, क्योंकि सड़क परिवहन मंत्रालय एक नया नियम लाने जा रहा है जिसकी मदद से अब डीलर और गाड़ी की पहचान आसान होगी। साथ ही चोरी की गाड़ियों को फर्जी तरीके से खरीदने और बेचने पर भी लगाम लगाने में मदद मिलेगी। नए नियम एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से लागू होंगे। इसके जरिए प्री ओन्ड कार मार्केट के रेगुलेशन इकोसिस्टम को मजबूत बनाया जाएगा, क्योंकि देश में नई गाड़ियों से ज्यादा पुरानी गाड़ियां जो बिक रही हैं। सरकार कर रही है आपको महंगाई से राहत दिलाने की तैयारी। गेहूं की बढ़ती कीमतों को कम करने के लिए सरकार अपनी खुली बाजार बिक्री योजना के तहत बाजार में पंद्रह से बीस लाख टन गेहूं बेच सकती है। योजना के तहत आटा मिलों और थोक ग्राहकों को सस्ती दरों पर गेहूं उपलब्ध कराया जाएगा। इससे आटा और इससे बनने वाले तमाम उत्पादों की कीमतों को नियंत्रण में रखने में मदद मिलेगी। ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर अब उधार के पासवर्ड से कंटेंट देखना मुश्किल होगा। नेटफ्लिक्स ने दो हज़ार तेईस से पासवर्ड शेयरिंग पर रोक लगाने की योजना शुरू करने की घोषणा की है। नेटफ्लिक्स काफी समय से सब्सक्राइबर की संख्या कम होने से परेशान है, इसलिए कंपनी अब पासवर्ड शेयरिंग करने वालों से पेमेंट करने के लिए कह सकती है। इस फैसले से भारत में नेटफ्लिक्स को शुरुआती स्तर पर नुकसान उठाना पड़ सकता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में बैंकिंग शेयर हैं तो ये खबर आपके लिए फायदे वाली है। आरबीआई ने बताया कि भारतीय बैंकों का ग्रॉस एनपीए यानी फंसे कर्ज का आकार घटकर सितंबर में पाँच फीसदी पर आ गया है। एनपीए कम होने से बैंकों को अब प्रोविजनिंग कम करनी होगी। इससे बैंकों की अकाउंट बुक में सुधार आएगा और उनका प्रॉफिट भी बेहतर बनेगा। बैंकों का मुनाफा बढ़ने से निवेशकों को भी फायदा होगा।
चीन और रूस ने फिर भड़काई कच्चे तेल में आग। चीन में कोरोना प्रतिबंधों में ढील से क्रूड ऑयल में तेजी लौट आई है। ब्रेंट क्रूड का भाव छियासी डॉलर प्रति बैरल के पार हो गया है। रूस के बड़े ऐलान से भी क्रूड में तेजी आ रही है। जिन देशों ने रूसी तेल पर प्राइसिंग कैप लगाने का फैसला किया है, रूस ने उन्हें फरवरी से तेल ना देने का घोषणा की है। इससे दुनिया भर में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ने लगी हैं। कच्चा तेल महंगा होने से बेस मेटल के प्राइस भी बढ़ रहे हैं। इससे महंगाई का एक नया दौर फिर शुरू हो सकता है। वैश्विक मंदी आने के डर से नए साल में नौकरियों की कमी हो सकती है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर में 2023 के दौरान नई हायरिंग में केवल 10 फीसदी की ही बढ़ोतरी होने का अनुमान है। वैश्विक मंदी के डर से आईटी कंपनियां नए कर्मचारियों की कम भर्ती करेंगी। राहत की बात यह है कि आईटी सेक्टर में ऊंचे एट्रिशन रेट के चलते रिप्लेसमेंट हायरिंग गतिविधियां ऊंची बनी रहेंगी। देश के सबसे अमीर आदमी मुकेश अंबानी को रिलायंस इंडस्ट्रीज का नेतृत्व करते हुए आज 20 साल पूरे हो गए हैं। इन 20 सालों में कंपनी की मार्केट कैप 42 गुना बढ़ी है। अंबानी के नेतृत्व वाले 20 वर्षों में सतासी हजार करोड़ रुपए प्रति वर्ष की दर से निवेशकों की झोली में सत्रह लाख चालीस हजार करोड़ रुपए आए हैं। फेसबुक, गूगल और बीपी जैसी बड़ी कंपनियों ने रिलायंस में निवेश किया है। 2022 जाते जाते खोल सकता है आपकी फिर से किस्मत। जी हां, अगर आप आईपीओ के जरिए पैसा बनाने का मौका तलाश रहे हैं तो ये मौका आपको शुक्रवार को मिलेगा। शाह पॉलीमर्स का आईपीओ निवेश के लिए खुल रहा है। इसमें निवेश 4 जनवरी को बंद होगा। कंपनी ने शेयरों के लिए प्राइस बैंड इकसठ से पैंसठ रुपए प्रति शेयर तय किया है। साल उन्नीस सौ बयानवे में स्थापित यह कंपनी पीपी वुवन बैग बनाती है। आईपीओ छोटे निवेशकों के लिए कम खर्च में बाजार में उतरने का एक अच्छा अवसर होता है। टोयोटा की नई इनोवा हाईक्रॉस की कीमत का आज खुलासा हो गया है। कंपनी ने अपने मल्टीपर्पज व्हीकल इनोवा के नए हाइब्रिड वेरिएंट की शुरुआती कीमत अठारह लाख तीस हजार रुपए से रखी है। टोयोटा ने नवंबर में इनोवा हाईक्रॉस को पेश किया था। इसकी बुकिंग 25 नवंबर से ही शुरू हो चुकी थी और अगले महीने से इसकी डिलीवरी भी शुरू हो जाएगी। कंपनी को भरोसा है कि इनोवा की तरह ही इनोवा हाइब्रिड भी सफलता के नए झंडे गाड़ेगी। उम्मीद है आपको MoneyTime का आज का एपिसोड पसंद आया होगा। आपको हमारा आज का शो कैसा लगा बताने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर शेयर करें। आपके सुझाव हमें शो को और बेहतर बनाने में मदद करेंगे। अपने काम की खबरों को देखने के लिए Money9 के मोबाइल ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। नई खबरों के साथ अब आपसे कल होगी मुलाकात। तब तक आप देखते रहिए Money9 के अन्य प्रोग्राम। नमस्कार, गुड नाइट।